नमस्कार साथियों, दैनिक समसामयिक मुद्दों से जुड़े हुई प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज हमारे पास हैं फिर से नए 10 प्रश्न, लेकिन यह प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित हैं, सबसे पहले नजर डालते हैं इस पर। तो हमारे आज के प्रश्न आधारित होंगे आईसीसी अवार्ड 2019 में cricket of the year award पर। दूसरा प्रश्न आधारित होगा सीआरपीएफ के नए महानिदेशक पर। मौसम विज्ञान विभाग के स्थापना दिवस की बात करेंगे तीसरे प्रश्न में। वहीं हम बात करेंगे स्वच्छता दर्पण पुरस्कार की चौथे प्रश्न में। पांचवा प्रश्न आधारित होगा पहली महिला एडजुटेंट पर। वहीं छठे प्रश्न में हम बात करेंगे परशुराम कुंड मेले की। हमारा सातवां प्रश्न समर्पित होगा भारतीय सेना दिवस को और आठवें प्रश्न में हम बात करेंगे मलेशियन मास्टर्स 2000 खिताब की। नवा प्रश्न आधारित होगा नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती पर। वहीं दसवें प्रश्न में हम जानेंगे ड्रोन रजिस्ट्रेशन के बारे में, साथ ही ड्रोन से जुड़ी हुई और बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेगमेंट को और देखते हैं अपना पहला प्रश्न। हमारे पास पहला प्रश्न है, आईसीसी अवार्ड 2019 में cricket of the year award के विजेता किस देश से हैं? हमारे पास ऑप्शन हैं इंग्लैंड, भारत, ऑस्ट्रेलिया और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इसका सही उत्तर है वो है इंग्लैंड। आईसीसी अवार्ड 2019 में क्रिकेट ऑफ the year का जो अवार्ड है उसके विजेता हैं बेन स्टोक्स, जो कि इंग्लैंड की टीम से हैं। Test cricket of the year की अगर हम बात करते हैं तो ये इसके विजेता हैं ऑस्ट्रेलिया से और इनका नाम है पैट कमिंस। वहीं ODI cricket of the year की अगर हम बात करते हैं तो इसके विजेता हैं भारत से और इनका नाम है रोहित शर्मा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न है हमारा, हाल ही में किसे सीआरपीएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? हमारे पास ऑप्शन है राजीव राय भटनागर, एस एस देसवाल, आनंद प्रकाश माहेश्वरी और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इस प्रश्न का सही उत्तर है वो है आनंद प्रकाश माहेश्वरी। तो यहां पर आनंद प्रकाश माहेश्वरी को सीआरपीएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। इससे पहले अगर हम बात करें कि आनंद प्रकाश माहेश्वरी कहां थे, तो यह गृह मंत्रालय में आंतरिक सुरक्षा के विशेष सचिव के रूप में कार्यरत थे। इनके महानिदेशक बनने से पहले भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल के एस एस देसवाल को सीआरपीएफ का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया। सीआरपीएफ कुल 246 बटालियनों के साथ भारत में सबसे बड़ी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है। यह गृह मंत्रालय के तहत काम करती है। इसकी स्थापना की बात करें तो यह उन्नीस सौ उनतालीस में क्राउन प्रतिनिधि पुलिस के तहत स्थापित की गई थी, लेकिन आजादी के बाद इसे सीआरपीएफ अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के से संवैधानिक पुलिस बल बना दिया गया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा इसका कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? हमारे पास ऑप्शन है एक सौ चौवालीसवां, एक सौ पैंतालीसवां, एक सौ चालीसवां या इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा इसका 145वां स्थापना दिवस मनाया गया है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा 15 जनवरी को इसका जो है 145वां स्थापना दिवस मनाया गया। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग 1875 में स्थापित किया गया था। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। इसके मुख्यालय की बात करें तो वह है दिल्ली में। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के महानिदेशक की अगर हम बात करें तो वो कौन है? मृत्युंजय महापात्रा जो हैं इसके महानिदेशक हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे स्वच्छता दर्पण पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया? हमारे पास ऑप्शन है बंगलुरु, पुरी, इंदौर और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इसको अवार्ड दिया गया है वो पुरी को दिया गया है। ओडिशा के पुरी को स्वच्छता दर्पण पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया और ओडिशा के पुरी को प्लास्टिक कचरा प्रबंधन की पहल के लिए स्वच्छता दर्पण पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया है। बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की तरफ। गणतंत्र दिवस परेड की पहली महिला एडजुटेंट कौन होंगी? हमारे पास ऑप्शन है दिव्या अजीत कुमार, कैप्टन तानिया शेरगिल, मिताली मधुमिता, इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इसका सही उत्तर है वो है कैप्टन तानिया शेरगिल जो होंगी गणतंत्र दिवस की परेड की पहली महिला एडजुटेंट होंगी। गणतंत्र दिवस परेड की पहली महिला एडजुटेंट कैप्टन तानिया शेरगिल होंगी। परेड के लिए परेड एडजुटेंट एक जिम्मेदार अधिकारी होता है। सेना बैकग्राउंड से आने वाली तानिया शेरगिल पंजाब के होशियारपुर से हैं। तान्या शेरगिल सेना के सिग्नल कोर में कैप्टन हैं। बढ़ते हैं अपने छठे प्रश्न की तरफ। छठा प्रश्न है हमारा, प्रसिद्ध परशुराम कुंड मेले का आरंभ अभी हाल ही में कहां पर हुआ? हमारे पास ऑप्शन है असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इसका सही उत्तर है वो है अरुणाचल प्रदेश। प्रसिद्ध परशुराम कुंड मेले का आरंभ जो है वो अरुणाचल प्रदेश में हुआ है। परशुराम कुंड एक हिंदू तीर्थ स्थली है जो लोहित नदी के निचले इलाकों में ब्रह्मपुत्र के पठार पर स्थित है। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात करें तो वो हैं पेमा खांडू और राज्यपाल की बात करें तो बी डी मिश्रा वहां के राज्यपाल हैं। बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की तरफ। सातवां प्रश्न है हमारा, हाल ही में भारतीय सेना दिवस कब मनाया गया? हमारे पास ऑप्शन है 14 जनवरी, 16 जनवरी, 15 जनवरी और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो है भारतीय सेना दिवस मनाया गया 15 जनवरी को।
बढ़ते हैं आगे और जानते हैं इनसे जुड़ी हुई कुछ बातों को। भारतीय सेना दिवस का जो है बहत्तरवां सेना दिवस जो है वो 15 जनवरी को मनाया गया। फील्ड मार्शल सी के करियप्पा ने 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को जनरल सर फ्रांसिस बुचर, जो कि भारत के अंतिम ब्रिटिश कमांडर इन चीफ थे, से भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ का कार्यभार ग्रहण किया था। इसके लिए 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार के अंतर्गत सैन्य विभाग में 1776 में भारतीय थल सेना की शुरुआत हुई थी। अगर इसके आदर्श वाक्य की बात करें तो आदर्श वाक्य है स्वपूर्व सेवा। बढ़ते हैं अपने आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न है, मलेशियन मास्टर्स 2000 का खिताब किस देश के खिलाड़ी ने जीता है? हमारे पास ऑप्शन है चीन, जापान, डेनमार्क और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वह है जापान। तो विश्व के नंबर एक बैडमिंटन खिलाड़ी जो हैं जापान से, इनका नाम है केंतो मोमोता। इन्होंने मलेशियन मास्टर्स 2000 का खिताब जीता है। 2019 में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए उन्हें BWF best male player of the year का पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। केंतो मोमोता ने डेनमार्क के विक्टर एक्सेल्सन को हराकर इस मुकाबले को जीता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नवा प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन सा राज्य हाल ही में नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने वाला पहला राज्य बन गया है? तो हमारे पास ऑप्शन है केरल, राजस्थान, मध्य प्रदेश और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो ये राज्य पहला बना है सुप्रीम कोर्ट में सीएए को चुनौती देने वाला, वो केरल राज्य है। तो केरल राज्य ने नागरिकता संशोधन कानून यानी कि सीएए को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने वाला पहला राज्य बन गया है। इससे पहले केरल विधानसभा सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पारित कर चुकी है। सीएए के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंची केरल सरकार ने कहा है कि यह कानून भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14, 21, 25 के साथ तथा धर्मनिरपेक्षता के मूल सिद्धांतों के खिलाफ है। बढ़ते हैं इस सेगमेंट के दसवें और अंतिम प्रश्न की तरफ। हमारा दसवां प्रश्न है, भारत सरकार ने देश में ड्रोन रखने वाले सभी लोगों को किस तारीख तक ड्रोन रजिस्ट्रेशन कराने के लिए कहा है? हमारे पास ऑप्शन है 26 जनवरी, 31 जनवरी, 15 जनवरी और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो इसका सही उत्तर है वो है 31 जनवरी, यानी कि इस माह के अंत तक आपको यहां पर अगर ड्रोन रखते हैं तो उसका रजिस्ट्रेशन कराना होगा। आइए जानते हैं इससे जुड़ी हुई कुछ प्रमुख बातों को।
तो भारतीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने सभी ड्रोन मालिकों और उनके संचालकों को 31 जनवरी तक स्वैच्छिक पंजीकरण कराने के लिए कहा है। मंत्रालय द्वारा जारी एक अधिसूचना में कहा गया है कि जो लोग इस अवधि के भीतर पंजीकरण नहीं कराएंगे उनके विरुद्ध भारतीय दंड संहिता और विमानन कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। ड्रोन उड़ाने के लिए लाइसेंस के नियम भी तय किए गए हैं। लाइसेंस तभी मिलेगा जब आवेदक की उम्र 18 साल से ज्यादा होगी और वह दसवीं पास होगा। इसके साथ ही अंग्रेजी जानना भी जरूरी रखा गया है। ड्रोन उड़ाने के लिए इसका रजिस्ट्रेशन, ऑपरेटर परमिट और उड़ाने से पहले क्लियरेंस लेना जरूरी है। इसके लिए DGCA यानी कि directorate general of civil aviation की वेबसाइट पर डिजिटल स्काई नाम से प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है। DGCA से इंपोर्ट क्लियरेंस के अलावा UIN यानी कि यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर और UAOP यानी कि अनमैन्ड एयरक्राफ्ट ऑपरेटर परमिट जारी होगा। प्रतिबंधित क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति जो है वो रक्षा मंत्रालय देगा तथा क्लियरेंस है जो वो होगी गृह मंत्रालय से। ड्रोन उड़ाने के नियम का उल्लंघन करने पर आईपीसी की धारा दो सौ सत्तासी, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ सैंतीस और 338 के तहत जुर्माने और सजा का प्रावधान किया गया है। तो ये थे आज के हमारे 10 प्रश्नों की श्रृंखला जो आधारित थी समसामयिक मुद्दों पर। मिलते हैं कल नए 10 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।